हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आज हम आपको पत्ता गोबी की एक ऐसी सबजी बना कर दिखाएंगे जिसे आप रोटी या चावल किसी भी चीज के साथ में खाएंगे ये आपको बहुत ही जादा स्वादिश्ट लगेगी तो फ्रेंड्स इसके लिए आप देख सकते हो हमने बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा पत्ता गोबी का लिया हुआ है और इस टुकड़े को हम बारी काट करके रखेंगे इसे बनाने के लिए सबसे पहले कड़ाई पर दो बड़े चमच सरसो तेल को डालेंगे और इसे गरम कर लेंगे तेल के गरम होने पर दो पीस पतले कटे हुए प्याज डालकर प्याज को मीडियम आज में 5-7 मिनट हलका गोल्डन कलर आने तक अच्छी तरह से चमच से चलाते हुए इसे पकाएंगे कुछ देर के बाद प्याज में जब हलका सा कलर आ चुका हो तब इसके साथ कूटे हुए अदरक लहसुन और हरे मिर्चो को डालेंगे यहाँ पर हमने आधा इंच अदरक एक गाट लहसुन और चार हरे मिर्चो को कूट लिया है और अब इसे प्याज के साथ थोड़ी देर के लिए मीडियम आज पर पका लेंगे अदरक लहसुन और प्याज को पका कर इसके साथ में हम डाल रहे हैं आधा चोटा चमच जीरा पाउडर, आधा चमच धनिया पाउडर लेंगे आधा चमच कसमीरि लाल मिर्च का पाउडर, आधा चमच हल्दी, एक चोटा चमच या अपने स्वाध अनुसार नमक अब इसके साथ एक पीस कटे हुए टमाटर को डालेंगे और मसालों को 5-7 मिनट तक मीडियम आज पर पकाएंगे कुछ देर में मसाले बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं अब इसके साथ एक गिलास पानी एड़ करके अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद गैस के फ्लेम को एक दम लो कर लेंगे और इसे ढग देंगे अब जो कटे हुए पत्ता को भी रखे हैं इसके उपर से टालेंगे थोड़ इसी हल्दी थोड़ा सा नमक दो छोटे चम्मच बेशन कुछ कटे हुए हरे मिर्च जितना आप चाहो थोड़े से बारिक कटे हुए प्याज डालेंगे और अब इसके साथ दो पीस अंडों को तोड़कर एड़ कर लेंगे आप चाहे तो इसमें तीन या चार अंडे भी ले सकते हैं लेकिन फिर भारी होने के वज़े से आपको ये पलटने में दिक्कत हो सकती है तो फिर आप एक काम करें अगर ज़्यादा बनाने हो तो दो या तीन छोटे छोटे ओमलेट्स को बना करके तयार कर लें अब इसे मिक्स करने के बाद हम एक पैन पर तेल को गरम करेंगे और इस तेल पर अंडे और पता गुबी के मिक्सेर को डाल कर इसे पकाएंगे चमच से चारो तरफ फैलाते हुए थोड़ा सा एडजेस्ट कर लेंगे ताकि एक ही जगा पर पता गुबी जो है वो जमे हुए ना हो और फिर इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे कुछ देर में जब ये एक तरफ से पक चुकी हो तब हम इसे दूसरी तरफ पलट लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे कुछ देर के बाद अब आप देख सकते हैं ये दोनों तरफ अच्छे से पक कर तयार हो चुकी है गैस के फ्लेम को बंद कर लेंगे और इसे पेन पर से निकाल कर रखेंगे अब हम एक चाकू की सहायता से इसे इस तरह से चोकोर टुकडो में काट कर रखेंगे अब पत्ता गोभी और अंडे का ओमलेट तेयार हो चुका है तो अब ग्रेवी को हम एक बार चेक कर लेंगे देख सकते हैं मसाले बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुके हैं और ग्रेवी भी बिल्कुल तेयार हो चुकी है इस पर बस अब कटे हुए ओमलेट को डाल कर हलके हाथों से इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे बस अब ये सबजी बन कर तयार हो चुकी है तो फ्रेंड्स आज की ये वाली रेसेपी अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें नए है चैनल पर तो सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें धैनेवाद